आप सब ने हमारी रिपोर्ट की हेड्लाइन जुसमें हमने लिखा है कि अब राखिस सावन चाहती है एक्स्ट्रा मेरिटल अफेर कहा मुझे अब एक्स्ट्रा मेरिटल अफेर करना है अब इस खबर की पूरी सच्चाई क्या है तो बता दे कि राखी सावन जब से बिग बॉस के घर में आई है तब से वो लगातार सुर्ख्या बटो रही है कभी तो वो अपने अजीबो गरीव स्टेटमेंट से सभी को हसाती है तो कभी घरवाल उससे पंगे लेती नज़राती है अब राखी ने एक ऐसा स्टेटमेंट दिया है जिसे सुनकर आशी खान और कैश्मीरा शाक की बोलती बंध हो गई दरसल घर में मनु पंजाबी और निकी तंबोली का नाम जोड़ा जाने लगा राखी ने निकी और मनु से लव एंगल का नाटक करने ले कहा था और साथ ही बोला था कि ऐसी लव स्टोरी बनाए जिसमें फैंस को भी मजाए इसके बाद घर में निकी और मनु के बीच कुछ कुछ होने को लेकर चर्चा शुरू हो गई आश्रिखान कश्मीरा शाह से कहती है कि मनु पंजाबी और निकी तंबोली के बीच कुछ तो चल रहा है क्योंकि मनु हमेशा उसके आगी बीचे गुमता है यह सुनकर राके सावन कहती है तो इसमें हर्स ही क्या है और फिर शो म राकी को इस बात का दुख है कि बीच बोस के घर में कोई असर नहीं है जिसके साथ राकी अपना अफैर चला सके इस पर बीच बोस से कहती है कि बीच बोस आपको कोई तो ऐसे इंसान भीच रही होगा जिसके साथ मैं एक्स्ट्रा मेरिटल अफैर चला सकूं यह सुनते ही आर्शी खान और कश्मीरा शाग के होश उड़ जाते हैं और वो हैरानी से राखी सावंत को देखने लगते हैं। तो ये है राखी सावंत की पूरी सचाई जो सिर्फ बिग बॉस में फुटेश पाने के लिए ऐसी डिमांड राखी सावंत रख रही है बिग बॉस के सामने नेक्स्ट मैं लाइफ से रोजनी की रिपरॉट